चलिए दोस्तों तो ब्लोग हम शुरू किया जाए यह है हम लोग का काजी रंगा सेंक्चुरी का प्रवेश दुआर जिससे हम लोग को अंदर जाना है इसमें आपको पास दिया जाएगा परहेट 200 या 220 रुपया का होता है तो यह देख सकते हैं अभी आप हम लोग जीब से जा रहे हैं तो जीब के नाय और बाय तरफ दोनों तरफ हर्याली हर्याली है जंगल ही जंगल है जिसमें खतरनाक जीब और जन्तु तो पाई जाते हैं और यह देख सकते हैं अप यह मेरा अर्धांगनी है यह मेरा छोटा सा भच्छा है और यह मैं हूं दो पीछ का सीट मैं बैठा हूँ और एनज्वाइं कर रहा हूं आज यह है मेरा बीवी और यह मेरा बेहन जो एक साथ आज आज हर रहा है और यह जर्णी यह देखिए मेरा थोटू सा बच्चा एक्चलि उस दिन बहुत धूल उर रहा था इसलिए मैं नाक को ढख रहा ये देखे आप हाती भी देख सकते है इस जर्नी तो रोमाचक है ही ये जर्नी था एक्चलि डिसमबर 25 या 26 तारीक को हम लोग किये थे तो जैसे कि आप तो जानते ही है ड्राइ सिजन होता है इसलिए धूल बहुत उड़ता है तो आप इस समय पे अगर आएंगे तब आपको बहुत अच्छा सा एक अनुभब होगा मैं ये जर्नी चलते चलते मैं आप लोग से कुछ जरूरी बाते शियार करना चाहता हूँ काजी रंगा का तो जैसे कि आप बहर से आ रहे है किसी और स्टेट से तो आपको तो पहले गौहाटी पहुचना है गौहाटी से लगभग 190 किलोमीटर का रस्ता है जो आप बस या कार से आ सकते है तो आप आने का पहले होटेल बुकिंग कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है और आके भी करेंगे तब भी सही है और ओनलाइन में हमेशा ज़्यादा ही दिखाता है लेकिन आप आने से यहाँ पे बहुत कम में हो जाएगा आपका इस सफर में हम लोग का साथ दे रहे थे मेरा सांस और ससूर साथ में अंकल अंटी भी था जो इस सफर को रोमान चकतरे से एंजोई करके जा रहा था जंगल में चलते चलते आपको बहुत हिरन दिख जाएगा यह आसानी से दिख जाता है लेकिन हम लोग तो देखने आए हैं आप ए वन होन राइनो तो अगर भाइग साथ देता है तो हम लोग देख पाएंगे तो चलिए आगे भरते हैं इस रोमान चक सफर में यह हम लोग का ड्राइवर साब जो हम लोग को लेके जा रहे हैं और मैं हूँ की कैमरा पकर के शूटिंग कर रहा हूँ यह कुछ जीप जो लोट के आ रहे है जिसका सफर खतम हो गया हम लोग तो सफर शुड़ू ही किये है एक जीप में कुल 6 आदमी उठाया जाता है इससे अधिक नहीं लेके जाता है तो हम लोग का कुल हिसाब एक पर हिसाब करने से आपको 550 करके लेता है तो एक जीप का 3300 रुपया होता है जो आप ऑनलाइन भी बुकिंग कर सकते या तो आके इसली एवेलेबल होता है यह दिखी एक ब्लॉक बन गया देर साल का बच्चा का साथ मुझे इस जेर्णी एंजोई कर रहा हूँ यह बीच में सो ही गया था और मैं भी एंजोई कर रहा हूँ जीप सफारी दो घंटे का सफार होता है जिसमें आपको पूरा जंगल ही दिखाय जाएगा उससे जादा आपको समय नहीं दिया जाएगा इस जगा हम रुके थे कुछ दूर से नजर आया शायद एक राइनो दिख जाए लेकिन अभी भी हम लोग का भाग इतना सही नहीं चल रहा है जो हम लोग दिख पाए तो चलिए आगे देखते हैं अगर नसीब सही रहा तो दिख जाएगा एक राइनो ये आप देख सकते हैं छोटा छोटा टर्टल्स तैर रह होंगे शायद मेरा कैमरा इन लोग को जूम नहीं कर पा रहा है और ये जंगल का बीच से होते हो ये थोड़ा जगा डेम्फ है क्यूकि जंगल है जंगल के कारण जो ओस का पानी है गिर के थोड़ा धूल को कमा रहा है तो ये जगा सही ऐ देखिए एक हाथी नियान को ब्रेक मिल गया उठ गिया और पानी भी पी रहा है ये देख सकते एक बीचों बीच एक टावर है जिसमें आप चड़ के पुरा एरिया का नजरिया देख सकते है बाइनोकुलों भी मिल जाता है आपको यहाँ पे रेंट पे तो इससे काफी जीव जन्तु भी देखा जा सकता है और देखते है यह दिखिया आप हिरन जो बोलते हैं डियर यह बहुत सारा मिल जाएगा लेकिन अभी भी हम लोग को राइनोसरोस का कुछ अनास अता पता नहीं मिल रहा है एक बात बता रहा हूं जीव से आने से आपका लख होने से दिख तो जाएगा आराम से यह दिखिये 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 आप भी मिल गया हम लोग को राइनो यह काफी पास में था तो और उस तरफ जाने से शायद हम लोग को मिल जाता लेकिन हम लोग का तो पर्मिट है निय उस तरब जाने का तो हम लोग जिस रस्ता पे वो लोग लेके जा रहे उसी रस्ता पे हम लोग जा रहे तो ये देख़िए बहुत सारा जंगल जंगल ही जंगल जीप का सफर आपको मनोरंजन और बहुत आनन्त आएगा लेकिन इस से भी अच्छा आपको और एक जर्णी है जो आपको सुबा पांच बजे उटना है और मैं आपको बता रहा हूँ वो है elephant safari वो सबसे सही रहता है आप सबके लिए क्योंकि उसमें आप हाती पे चड़ेंगे वो धीरे धीरे जाएगा ना एनिमल्स ना कुछ डिस्टाब होता है जैसे गारी में आवाज के कारण बहुत सारा एनिमल्स दूर गुजर जाता है तो हाती धीरे धीरे जाता है तो उससे आपको राइनोसरस एकतम इजीली दिख पाएगा 110 परसंट जो मैंने भी elephant safari किया हूँ तो उसका वीडियो तो मेरा पास है नहीं नहीं तो आप लोग को वो भी शेयर कर लेता तो आप आने से जरूर कीजिएगा elephant safari उससे आपको इससे दस गुना आनंद आएगा जीब सफारी से तो ये देख सकते एक छोटा सा पूल ऐसा दस चार पूल आपको क्रॉस करना है चलिए आप से मिलाते हैं ये है मेरा प्रिय साले जी और उनका फियानसी और हम तो पीछे बैट के हम लोग enjoy करी रहे और इस गारी में हम मेरा मम्मी भी था जो मेरा front seat पे है और ये हम लोग का group photo और ये हम लोग का जी फोटो इस जर्नी को हम लोग यहीं समाप करते है और मिलते हैं आपको अगले ब्लोग में धेर सारा प्यार और शुब कामनाए बाई बाई एन सी यू लेटर